नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है दोस्तो इस वीडियो को लाइक जरूर करे और अगर आप चैनल पर नए है तो शास्त्र सनातन ज्यान चैनल को सब्सक्राइब करे अगर आप श्री विश्नु के भक्त है तो इस वीडियो को वाटसेप फेस्बुक पर शेर जरूर करे ताकि श्री विश्नु आपकी हर एक मुराद को पूरा करेगे तो वीडियो को अभी के अभी शेर जरूर कर दे साथ ही साथ एक लाइक तो जरूर करियेगा ओम नमा शिवाय, जय भोलेनाथ, नमस्कार प्रिय भक्तो स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में प्रिय दर्शको आज का प्रसंग है दोस्तो आज का जो वीडियो है उसे बहुत ही ध्यान से देखना आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि भगवान शिव शकर भोलेनाथ के शिवलिक पर छर्रे हुए बेलपत्र को खाने से क्या होता है दोस्तो अगर आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई समस्या चल रही है पैसे की कमी है, नौकरी नहीं की लग पा रही है बीमारियों से ग्रसित हो या फिर बेटियों की शादी नहीं हो पा रही है किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या है आज का वीडियो देखिए आपकी समस्त समस्याओं का निवारन होगा अपने जीवन के यहां 5-10 मिनट केवल 5-10 मिनट इस वीडियो को दीजिए और मैं आपसे वादा करता हूँ कि भगवान शिव शकर भोलेनाथ की कृपा आप पर जरूर बनेगी दोस्तों, भगवान भोलेनाथ आपकी सभी मनोकामना को पूरा करेगे कमेट में जय भगवान शिव पारवती जरूर लिखे भगवान भोलेनाथ को याद करे, आप पर भगवान भोलेनाथ का आशिरवाद हमेशा बना रहे, आपके घर में धनकी कभी कोई कमी न रहे, आपका घर हमेशा खुशियों से भरा रहे, दोस्तों, आपने सुना होगा कि शिवलिक जो होती है, उस पर जो बेलपत्र चढ़ाया जाता है, उसे खाने से क्या फाइदे होते हैं? कई बार आपने सुना होगा, लेकिन आज आपको वास्तविक बाते पता चलेगी, जो की आपको कही भी नहीं पता चलने वाली है, आप लाखो करोडों रुपए खर्च कर देगे, आपको पूरे यूट्यूब में यह बाते नहीं पता चल पाएगी, तो वास्तव में जब आप शिवलिक पर बेल पत्र को चढ़ाते हैं, तो वह बेल पत्र कोई साधा, यान बेल पत्र नहीं रह जाता, बलकि वह साक्षात भगवान शिव शकर भोलिनात का प्रसाद बन जाता है, तो दोस्तों, यह विडियो अपने फाइदे के लिए ध्यान से सुनना और ध्यान से देखना आपको बतादू कि हमारे शास्त्रों में कहा गया है कि शिवलिक पर चढ़ा बेल पत्र छे महीने तक बासी नहीं माना जाता जी हाँ बेल पत्र को शिवलिक पर चढ़ाने के बाद उसे पुनह धोकर शिवलिक पर 6 महीने तक चढ़ाया जा सकता है क्योंकि भारत में कई ऐसी जगहे हैं जहाँ पर शिवलिक स्था पित है परंतु उसके आसपास बेल पत्र उपलब्ध नहीं हो पाते इसी वजह से कई ल भगवान शिव जी पर चढ़ाने के पीछे एक पौरानिक कथा है और कथा के अनुसार जब समुद्र मथन चल रहा था उसी समय समुद्र मथन के दौरान अमरित के साथ कई और चीजे भी निकली थी जिसमें से एक विश्व भी निकला था विश्व को आप जहर भी कह सकते ह और यह चारो और फैलने लगा उसी समय पूरी स्रिष्टी को से बचाने के लिए भगवान शिव शकर भोलेनाथ ने इस विशय को अपने कठ में धारन कर लिया था इसलिए महादेव को उस दिन से नीलकंठ भी कहा जाने लगा परंतु के प्रभाव से भगवान शिव शकर क शरीर का ताप बढ़ने लगा जिसकी वजह से आसपास का वातावर्ण जलने लगा और तब देवी देवताओं ने प्राचीन वैद सलाहकारों से सलाहली की भगवान शिव शकर को इस बीच से कैसे बचाया जाए तो दोस्तों उस समय जो प्राचीन वैद सलाहकार थे उन्ह होने ततकाल बेल पत्र खिलाया और जल से सनान कराया इसके बाद भगवान शकर के शरीर में जो उत्पन गर्मी थी वह शात होने लगी और तभी से भागे शिव जी को बेल पत्र चढ़ाने की परपरा मानी गई है दोस्तों शिवलिक पर बेल पत्र अर्पित करने के बाद हमें जल जरूर चढ़ाना चाहिए इससे भगवान शिव को शितलता मिलती है और उनका आशिरवाद हमें प्राप्थ होता है हमेशा ध्यान रखियेगा कि तीन पत्ती वाली जो बेल पत्र होती है वही वाला आप शिव शकर भोलेनात को चढ़ाई है जहां से बेल पत्र चिकनी होती है उस तरफ से शिवलिक पर आपको बेल पत्र चढ़ाना चाहिए इस बात का आपको विशेश ध्यान रखना है कि कभी भी कटे फटे बेल पत्र भगवान शिव शकर को आपको नहीं चड़ाना है, इसके पीछे भी एक कथा है, क्योंकि जब भगवान शकर जी ने गनेश जी का सिर्खडित कर दिया था, तभी से भगवान शिव शकर भोलेनाथ ने सकलत लिया था, कि कभी भी मुझे कोई खडित चीज नहीं अर्पित की ज जाये तब से भगवान शकर जी को कभी भी कोई चीज खडित नहीं चड़ाई जाती है, चाहे वह बेल पत्र ही हो दोस्तों, आप वीडियो को लाइक करते हुए चलिएगा और वाका, में भगवान शिव शकर भोलेनाथ की कृपा चाहते हैं, तो कमेट में भगवान भोलेन को जरूर याद करिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से प्रति एक दिन आपको ऐसी जानकारी दी जाएगी, जो कि आपके दैनिक जीवन के लिए बहुत ही जरूरी है, अपने हिदू भाईयों को भी यह विडियो जरूर शेयर कीजिएगा दोस्तों, अगर आप प्रति दिन बेलपत्र चड़ाते हैं, तो सभी प्रकार की समस्याएं आपकी दूर हो जाएगी, भगवान शकर जी के भक्तों को कभी भी पैसे की समस्या नहीं रहती है, जो बेलपत्र को तिजोरी में रखते हैं, उनकी तिजोरियो में बरक्कत आती हैं, और पैसे की समस्या खत्म हो जाती हैं, दोस्तों आप, इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा, क्योंकि बेलपत्र से जुड़ी सपून जानकारी आपको यहाँ पर प्राप्थ होगी, दोस्तों, वीडियो में जो जानकारी बताई जा रही है, यहाँ जानकारी आप लाखो करोडो रुपए खर्च करके भी कही नहीं प्राप्थ कर पाएगे ना ही यूट्यूब पर पापाएगे चाहे कितना भी वीडियो देख लीजिए, इस पर, कार की जानकारी आपको नहीं मिलेगी, इसलिए आप सभी दर्शकों से हाथ जोड़ कर प्रार्थना है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुचा दीजिए जीहा दोस्तों, मैं कहना चाहूगा कम से कम आप 10 से 15 लोगों को तो यह वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा ताकि आपको भी यह सौभाग्य का काम करके, के दूसरों की मदद करके भगवान शिव और पार्वती का आशिरवाद मिल पाए दोस्तों, इस प्रकार की जानकारी बहुत ही अमूल्य होती है। जिन में बेल पत्र को आपको कभी भी नहीं तोड़ना चाहिए। सपूर्ण हिस्से में भगवान शिव शकर का वास माना जाता है। इसके मूल में अर्था, तजद में ब्रहमा जी का वास होता है। और बेल पेड के मध्य भाग में भगवान विश्नु जी का वास माना जाता है। दोस्तो, मैं आपको बतादू कि जो बेल पत्र होता है, उसकी पत्तियों में शक्ति मानी जाती है। अर्था, हमारे सभी देवी देवताओं का जो शक्ति होता है, वो उसके अदर समाहित होता है। इसलिए आपको कभी भी सुमवार के दिन बेल पत्र नहीं तोरना चाहिए। दोस्तो, इसके अलावा प्रति दिन दोपहर बारा बजे के बाद भी आपको बेल पत्र कभी नहीं तोरना चाहिए या हमारे धर्म शास्त्रों में लिखा है। और अगर आप फिर भी बारा बजे के बाद अगर बेल पत्र को तोरते हैं तो इससे आपको पाप लगना निश्चित है। दोस्तों बहुत ही विशेश जानकारी बता रहे हैं। अगर आपकी कोई भी मननत है और आप चाहते हैं आपकी मनोकामना पूरी हो तो कमेट बॉक्स में भगवान शिव शकर भोलेनाथ को जरूर याद करे और ओम नमः शिवाए। जरूर लिखे तो दोस्तों अब प्रशनाता है कि आखिर बेल पत्र की उत्पत्ती कैसे हुई तो दोस्तों आईए जानते हैं सकत पुरान के अनुसार एक बार माता पारवती की पसीने की कुछ बूदे मध्याचल परवत परजा गिरी जिससे वहां एक पौधा उगाया जो दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हैं पूरा जरूर देखियेगा क्योंकि आधा अधूरा ज्यान कभी भी लाभदायक नहीं होता है देखिये जब बेल पत्र को भगवान शिव शकर भोलेनाथ जी की शिवलिक पर चड़ाते हैं तो वह बेल पत्र एक बेल पत् जाता है इसलिए वह आपके लिए अमरित जैसा बन जाता है तो दोस्तों आखिरकार शिवलिक पर चड़े बेल पत्र को नित्य रूप से खाने से क्या फाइदा मिलता है क्या बदलाव हमारे जीवन आते हैं चलिए इसके बारे में जानते हैं दोस्तों शिव जी पर चड़ बेलपत्र को खाने से शरीर के। तो आपको बेलपत्र का नित्य सेवन करना चाहिए। दोस्तो आपने देखा होगा कि हमारे जीवन में कई लोग होते हैं जो मीट मचली मुरगा जैसे तामसिक भोजन कर लेते हैं, शराब पीते हैं, खैनी गुठ्था तमबाकू यह सब। जो होती है उसका धारण करते हैं। पर तु एक समय के बाद उन्हें यह लगता है कि जो वह खापी रहे थे, वह गलत चीज था, पर तु अब वह यह जो पाप कर चुके हैं, उसको कैसे खत्म करें तो दोस्तो मैं आपको बताना चाहूगा कम से कम ज्यादा नहीं तो एक महीने में 10 से 15 बार अगर आप भोले भगवान शिव शकर पर चढ़ा हुआ बेल पत्र का प्रसाद धारन करेगे तो जो तामसिक गुन होते हैं वो पूर्णता आपके शरीर से खत्म हो जाएगे अगर आपने कभी भी मीट मचली मुर्गा इस प्रकार का कुछ भी सेवन किया है या आपने शराब पिया है और आ आप इस पाप से मुक्ती पाना चाहते है तो आपको नित्य बेल पर का सेवन करना अत्यत आवश्यक है इसके सेवन से आपका शरीर शुध होता है आप अपने अशुध शरीर को पूर्ण रूप से स्वस्थ बनाने के लिए पूर्णता स्वपन हो जाते हैं आपको भगवा शिव शकर भोलेनात के इस प्रसाद को ग्रहन करना अत्यत आवशक है। आपकी किस्मत आपकी तकदीर फिर से आपके अनुरूप। चलने लगती है, इसके अलावा आयुरवेद में भी कहा जाता है कि बेलपत्र को खाने से आपका जो रख्त होता है, खून होता है, वह साफ होता है। अगर खून सब्धित कोई बीमारी है, तो बेलपत्र पत्र खाने के बाद आपके शरीर में जो खून में किसी भी प्रकार की गदगी है, वह धीमे धीमे खत्म हो। आने लगेगी आपका शरीर बहुत ही स्वच्छ हो जाएगा, एक बेलपत्र खाएगे, दूसरे दिन दो बेलपत्र खाएगे, तीसरे दिन तीन बेलपत्र खाएगे, इस प्रकार ऐसे ही आपको जो बेलपत्र खाने का क्रम है, उसको बढ़ाना होगा। धीरे-धीरे खाईए लेकिन खाना जरूर है ताकि आपके शरीर का जो खून है वह बिल्कुल शुद्ध हो जाए, साफ हो जाए, दोस्तों मैं आपको बता दू कि बेल पत्र जो होता है वह filter करने का काम भी करता है आपके शरीर को जैसे आपके शरीर में किडनी होती है किडनी क्या करती है, जो पानी होता है, जो खून होता है, उसको फिल्टर करती है, उसी प्रकार से जो बेलपत्र है, वह भी आपके शरीर में जो अशुध चीजे होती है, आपके खून में जो गदगी होती है, उसको साफ कर देता है, फिल्टर कर देता है, दोस्तों, सच्ची श्रद्धा से कॉमेट में जरूर लिखे जय भोलिनाथ जय शिव शभू साथ ही देवो के देव हर हर महादेव सदैव आप पर अपनी कृपा बनाये रखे। उमीद है आपको यह कथा पसद आई होगी तो कमेट करके अवश्य बताए जानकारी अच्छी लगी तो विडियो को लाइक जरूर करें और कमेट में जैश्री हरी विश्नु अवश्य लिखे साथ ही चैनल शास्त्र सनातन ज्यान को सब्सक्राइब करें आप सभी का धन्यवा प्राइब करें तो एक जादग में जैश्ट करें टादग करेंदा।